हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है अपने ही चैनल GK Madhika पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में बिहार एसएससी सीजीएल के लिए यूनिक बुक वॉल्यूम वन से प्रैक्टिस सेट नंबर बारह देखेंगे। तो दोस्तों अगर आपके बिहार एसएससी सीजीएल का एग्जाम है तो आपके लिए ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल रहेगा, इसलिए दोस्तों वीडियो के लास्ट तक जरूर देखिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों पहला प्रश्न पूछा गया है कि स्कॉट होम वाटर पुरस्कार जीतने वाले किस भारतीय को भारत का वाटरमैन कहा जाता है? तो किस भारतीय को भारत का वाटरमैन कहा जाता है? तो डॉक्टर राजेंद्र सिंह को भारत का वाटरमैन कहा जाता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया है कि भारत में किस वर्तमान राज्य में आदि शंकराचार्य का जन्म हुआ था? तो दोस्तों भारत के किस वर्तमान राज्य में आदि शंकराचार्य का जन्म हुआ था? तो केरल राज्य में हुआ था, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया है कि नौलखा पैलेस भारत के किस राज्य में स्थित एक धरोहर स्थल है? तो नौलखा पैलेस जो है भारत के बिहार राज्य में स्थित एक धरोहर स्थल है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया कि पश्चिम बंगाल में गिरिया का युद्ध कब लड़ा गया था? तो दोस्तों पश्चिम बंगाल में गिरिया का युद्ध जो है 1740 में लड़ा गया था, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अब दोस्तों गिरिया का युद्ध किसके किसके बीच लड़ा गया था? तो गिरिया का युद्ध जो है बंगाल के नवाब अलवर्दी खां और सरफराज खां के बीच लड़ा गया था, ठीक है। अगला प्रश्न पूछा गया है कि भारत में दहेज निषेध अधिनियम कब पारित किया गया था? तो दोस्तों भारत में दहेज निषेध अधिनियम जो है उन्नीस सौ इकसठ में पारित किया गया था, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया है पुस्तक लाइफ डिवाइन के लेखक कौन है? तो पुस्तक लाइफ डिवाइन के लेखक श्री अरविंदो है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया कि गंगा नदी कहाँ नहीं बहती है? तो दोस्तों गंगा नदी जो है पश्चिम बंगाल, उत्तर प्रदेश और बिहार में बहती है, उड़ीसा में नहीं बहती है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया है कि दक्कन ट्रैप के निर्माण में प्रमुख योगदान किसका है? तो दक्कन ट्रैप के निर्माण में प्रमुख योगदान जो है लावा का है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया कि सोन किस राज्य में मिलता है? तो दोस्तों सोन जो है किस राज्य में मिलता है? तो कर्नाटक राज्य में मिलता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया कि सुभाष चंद्र बोस ने किस वर्ष स्वतंत्र भारत की अंतिम सरकार के गठन की घोषणा की थी? तो दोस्तों सुभाष चंद्र बोस ने उन्नीस सौ तैंतालीस में स्वतंत्र भारत की अंतिम सरकार के गठन की घोषणा की थी, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया कि बाल गंगाधर तिलक का जन्म कहाँ हुआ था? तो दोस्तों बाल गंगाधर तिलक का जन्म महाराष्ट्र में हुआ था, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। दोस्तों अगर आप लोग इसका पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो इसका पीडीएफ टेलीग्राम चैनल पर मिलेगा। आप लोग टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन हो जाइएगा। टेलीग्राम चैनल का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, ठीक है।
अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया है कि उन्नीस सौ सतासी में विश्व जूनियर शतरंज चैंपियनशिप जीतने वाले पहले भारतीय और पहले एशियाई कौन थे? तो दोस्तों उन्नीस सौ सतासी में विश्व जूनियर शतरंज चैंपियनशिप जीतने वाले पहले भारतीय और पहले एशियाई विश्वनाथ आनंद थे, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया कि राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन कब शुरू किया गया था? तो राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन जो है 2005 में शुरू किया गया था, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया कि बाबा कुंवर सिंह किस युद्ध में लड़े गए थे? तो दोस्तों बाबा कुंवर सिंह जो है किस युद्ध में लड़े गए थे? तो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में लड़े गए थे, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। और दोस्तों कहाँ से लड़े थे? तो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का युद्ध जो है बाबा कुंवर सिंह जगदीशपुर यानी बिहार के जगदीशपुर से लड़े थे, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया कि निम्न में से कौन लक्षद्वीप समूह का दक्षिणतम भाग है? तो लक्षद्वीप समूह का दक्षिणतम भाग मिनिकॉय है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया कि लोसार उत्सव किस जनजाति के लोगों द्वारा मनाया जाता है? तो दोस्तों लोसार उत्सव जो है मोनपा जनजाति के लोगों द्वारा मनाया जाता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया कि सत्रह सौ चौहत्तर में सर्वोच्च न्यायालय को किस शहर में पोर्ट विलियम में शीर्ष न्यायालय के रूप में स्थापित किया गया है? तो किस शहर में किया गया है? कोलकाता शहर में, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया कि कौन राज्य मधुबनी कला के लिए विख्यात है? तो दोस्तों बिहार राज्य जो है मधुबनी कला के लिए विख्यात है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। दोस्तों क्वेश्चन पूछा गया कि हिटलर किस देश के थे? तो दोस्तों हिटलर जो है जर्मनी देश के थे, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया कि दक्षिणी ध्रुव क्या है? तो दोस्तों दक्षिणी ध्रुव में अंटार्कटिका महादेश है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, एक महादेश है, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय राष्ट्रीय राजनीतिक दल अठारह सौ पचासी में स्थापित सबसे पुराना दल है और जिसने कई बार विभाजन का सामना किया है? तो कौन सा भारतीय राष्ट्रीय राजनीतिक दल है? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस पार्टी है, ठीक है। इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। दोस्तों क्वेश्चन पूछा गया कि कोणार्क मंदिर कहाँ है? तो दोस्तों कोणार्क मंदिर जो है उड़ीसा राज्य में है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। और दोस्तों कोणार्क मंदिर को ब्लैक पैगोडा नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। अगला प्रश्न पूछा गया कि निम्न में से कौन सा नृत्य मध्य प्रदेश की एक नृत्य शैली है? तो दोस्तों कौन सा नृत्य जो है मध्य प्रदेश की एक नृत्य शैली है? तो माचा जो है मध्य प्रदेश का एक नृत्य शैली है, ठीक है। इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया कि धनानंद को हराकर मौर्य साम्राज्य की स्थापना किसने की थी? तो दोस्तों धनानंद को हराकर मौर्य साम्राज्य की स्थापना चंद्रगुप्त मौर्य ने की थी, ठीक है। इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया कि पंद्रह सौ उनतीस में घाघरा के युद्ध में मुगल बादशाह बाबर ने किसे हराया था? तो पंद्रह सौ उनतीस में घाघरा के युद्ध में मुगल बादशाह बाबर ने महमूद लोदी को हराया था, ठीक है। इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया कि ज्ञानपीठ पुरस्कार किसके लिए दिया जाता है? तो दोस्तों ज्ञानपीठ पुरस्कार जो है साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है, ठीक है। इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया है कि निम्न में से कौन सी नदी अरब सागर में जाकर गिरती है? तो कौन सी नदी जो है अरब सागर में गिरती है? तो माही नदी जो है अरब सागर में गिरती है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। दोस्तों क्वेश्चन पूछा गया कि अमर्त्य सेन को किस लिए नोबेल पुरस्कार दिया गया? तो दोस्तों अमर्त्य सेन को जो है अर्थशास्त्र के लिए नोबेल पुरस्कार दिया गया था, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया है कि जमशेद जी टाटा ने क्या किया? तो दोस्तों जमशेद जी टाटा ने भारतीय उद्योग को प्रोत्साहित किया, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया कि ब्रिटिश संसद में सदस्य बनने वाले पहले भारतीय का नाम बताइए। तो दोस्तों ब्रिटिश संसद में सदस्य बनने वाले पहले भारतीय जो थे दादा भाई नौरोजी थे, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया है कि ओडिसी क्या है? तो दोस्तों ओडिसी क्या है? तो ओडिसी जो है एक नृत्य कला है, ठीक है। इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। और कहाँ की नृत्य कला है? तो दोस्तों उड़ीसा राज्य की नृत्य कला है, ठीक है। अगला प्रश्न पूछा गया है संथाल लोग कहाँ रहते हैं? तो संथाल लोग जो है झारखंड में रहते हैं, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। दोस्तों क्वेश्चन पूछा गया कि भारत रत्न प्राप्त करने वाले किस व्यक्ति का जन्मदिन इंजीनियर दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो दोस्तों भारत रत्न प्राप्त करने वाले एम विश्वेश्वरैया के जन्मदिन इंजीनियर दिवस के रूप में मनाया जाता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया है कि पंडित रविशंकर क्या है? तो दोस्तों पंडित रविशंकर एक विख्यात सितार वादक है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया कि बिरसा मुंडा कौन था? तो दोस्तों बिरसा मुंडा कौन था? तो एक जनजाति विद्रोही था, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया कि अर्जुन पुरस्कार किस लिए दिया जाता है? तो दोस्तों अर्जुन पुरस्कार जो है खेल कूद के लिए दिया जाता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया कि पंचवर्षीय योजना किससे संबंधित है? तो दोस्तों पंचवर्षीय योजना किससे संबंधित है? तो भारतीय अर्थव्यवस्था से संबंधित है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया है मलयालम भाषा ज़्यादातर कहाँ बोले जाते हैं? तो दोस्तों मलयालम भाषा जो है ज़्यादातर केरल में बोले जाते हैं, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया है कि संतोष ट्रॉफी किस लिए दिया जाता है? तो संतोष ट्रॉफी जो है फुटबॉल के लिए दिया जाता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, कुतुब मीनार कहाँ है? तो दोस्तों कुतुब मीनार जो है दिल्ली में है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया कि चंडीगढ़ कहाँ है? तो दोस्तों चंडीगढ़ हरियाणा में है, ठीक है। हरियाणा की राजधानी चंडीगढ़ है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन पूछा गया कि नालंदा क्या है? तो दोस्तों नालंदा एक विश्वविद्यालय है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो सी हो जाएगा। क्वेश्चन पूछा गया कि खालसा किस धर्म से संबंधित है? तो दोस्तों खालसा जो है सिख धर्म से संबंधित है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि खालसा पंथ जो है सोलह सौ निन्यानवे में किसने शुरू की थी? तो खालसा पंथ को सोलह सौ निन्यानवे में गुरु गोविंद सिंह ने की थी, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन पूछा गया है कि निम्न में से किस दिन विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है? तो किस दिन विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है? पाँच जून को मनाया जाता है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन पूछा गया कि भारत में विज्ञान दिवस 28 फरवरी को मनाया जाता है, इस दिन क्या क्या हुआ था? तो दोस्तों भारत में विज्ञान दिवस 28 फरवरी को मनाया जाता है, इस दिन रमन प्रभाव प्रकाशित हुआ था, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन पूछा गया कि आदि मानव ने सर्वप्रथम सीखा था। तो दोस्तों आदि मानव ने सर्वप्रथम आग जलाना सीखा था, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया कि सिंधु घाटी सभ्यता के लोग पूजा करते थे। तो सिंधु घाटी सभ्यता के लोग किसका पूजा करते थे? तो पशुपति की पूजा करते थे, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन पूछा गया कि मानव द्वारा सर्वप्रथम उपजाए गए अनाज कौन थे? तो दोस्तों मानव द्वारा सर्वप्रथम उपजाए गए अनाज जो है गेहूं एवं जौ थे, ठीक है। तो इसका राइट आंसर डी हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया है कि नीति आयोग का एक लक्ष्य क्या है? तो दोस्तों नीति आयोग का एक लक्ष्य जो है सहकारी संघवाद है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन पूछा गया कि सिक्किम के लोकगीतों के उस प्रकार का नाम बताइए जो राज्य के प्राकृतिक सौंदर्य का वर्णन करता है। तो दोस्तों घात तो गीतों सिक्किम के लोकगीतों में से एक है जो राज्य के प्राकृतिक सौंदर्य का वर्णन करते हैं, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन पूछा गया कि नट यानी तनी रस्सी पर चलने वाला व्यक्ति भौतिकी के किस नियम का पालन करता है? तो तनी रस्सी पर चलने वाला व्यक्ति भौतिकी के न्यूटन के गति के नियम का पालन करता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया है कि किस रासायनिक यौगिक के कारण मिर्च का स्वाद तीखा या मसालेदार होता है? तो दोस्तों कैप्सेस कैप्सेसिन के कारण जो है मिर्च का स्वाद जो है तीखा या मसालेदार होता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया है कि दौड़ लगाते समय मनुष्य का रक्तचाप क्या हो जाता है? तो दोस्तों दौड़ लगाते समय मनुष्य का रक्तचाप जो है बढ़ जाता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया है कि कोशिका का अनुवांशिक पदार्थ होता है। तो कोशिका का अनुवांशिक पदार्थ जो है डीएनए होता है, ठीक है। इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा।
क्वेश्चन पूछा गया कि जो जीव अपना जैव भोजन संश्लेषित करते हैं वे क्या कहलाते हैं? तो जो जीव अपना जैव भोजन संश्लेषित करते हैं वे स्वपोषी कहलाते हैं, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। दोस्तों क्वेश्चन पूछा गया कि निम्न में से कौन जो है अमीबिक पेचिस पैदा करता है? तो कौन अमीबिक पेचिस पैदा करता है? एंट अमीबा हिस्टोलिटिका जो है अमीबिक पेचिस पैदा करता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया है कि निम्न में से कौन बच्चों को जन्म देता है? तो कौन जो है बच्चों का जन्म देता है? तो शशक जो है बच्चों का जन्म देता है, ठीक है। इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला प्रश्न देखो दोस्तों, क्वेश्चन पूछा गया कि इंसुलिन उत्पादन की कमी से निम्न रोग होता है। तो इंसुलिन उत्पादन की कमी से मधुमेह रोग होता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं मलेरिया रोग किसके कारण होता है? तो प्रोटोजोआ के कारण होता है, ठीक है। और घेंगा रोग आयोडीन की कमी से होता है, ठीक है। बेरी बेरी जो है विटामिन बी वन की कमी से होता है, ठीक है। अगला प्रश्न पूछा गया है कि निम्न में से कौन सा प्राणी अब भारत में लुप्त प्राय है? तो कौन सा प्राणी जो है अब भारत में लुप्त प्राय है? तो चित्ता है, ठीक है। इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया है कि मनुष्य की त्वचा सूर्य के प्रकाश में निम्न में से कौन सा विटामिन बनाती है? तो दोस्तों मनुष्य की त्वचा जो है सूर्य के प्रकाश में विटामिन डी बनाती है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन पूछा गया कि निम्न में से कौन एक तांबे का अयस्क खनिज है? तो तांबे का अयस्क खनिज कौन सा है? तो चाल्कोसाइड जो है तांबे का अयस्क खनिज है, ठीक है। इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। सिनेबार किसका अयस्क खनिज है? तो सिनेबार दोस्तों पारा का है। गैलेना किसका है? तो गैलेना सीसा का है। और कैसीटेराइट जो है टीन का है, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया है यदि वायुमंडल न होता तो धरती की सतह का औसत तापमान क्या होता? तो दोस्तों यदि वायुमंडल न होता तो धरती की सतह का औसत तापमान जो है अधिक हो जाता, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया है कि निम्न में निम्न प्रकार की विकिरण से अधिकतम तरंगदैर्ध्य का चयन करें। तो किसमें तरंगदैर्ध्य अधिकतम होता है? तो लाल प्रकाश का तरंगदैर्ध्य अधिकतम होता है, ठीक है। इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया पृथ्वी सूर्य के चारों ओर घूमती है, इस सिद्धांत को निम्नलिखित में से कौन उत्तम आधार प्रदान करता है? तो पृथ्वी सूर्य के चारों ओर घूमती है, यह सिद्धांत जो है विभिन्न ऋतुओं का होना उत्तम आधार प्रदान करता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया कि वेबर किसकी इकाई है? तो दोस्तों वेबर किसकी इकाई है? चुंबकीय प्रभाव की है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया है कि बीटा किरणें वास्तव में है। तो दोस्तों बीटा किरणें जो वास्तव में है रेडियोधर्मिक न्यूक्लियस द्वारा उत्सर्जित इलेक्ट्रॉन है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं।
क्वेश्चन पूछा गया कि अस्थायी चुंबक बनाने के लिए उपयुक्त धातु है, तो अस्थायी चुंबक बनाने के लिए उपयुक्त धातु इस्पात है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। और अस्थायी चुंबक बनाने के लिए उपयुक्त धातु जो है लोहा है, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया है शुद्ध सिलिकॉन होता है, तो दोस्तों शुद्ध सिलिकॉन होता है अर्ध संवाहक होता है, ठीक है। इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया कि सौर बैटरी में प्रयुक्त होने वाला पदार्थ है, तो सौर बैटरी में हो प्रयुक्त होने वाला पदार्थ जो है सिलिकॉन है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया है कि एसीटोनाइट्रिल का सूत्र क्या है, तो एसीटोनाइट्रिल का सूत्र होता है C H three C N, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया है कि गैनीमीड अब तक हमारे सौर प्रणाली में सबसे बड़ा चंद्रमा है, वह किस ग्रह की परिक्रमा करता है? तो दोस्तों वह किस ग्रह की परिक्रमा करता है, तो बृहस्पति का, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। तो दोस्तों आज की वीडियो यहीं तक रहने देते हैं, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में नए सेट के साथ। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिएगा और चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लीजिएगा। जय हिंद।